कोशिश करेंगे कि जितनी भी कॉमन medicine हैं जो कि आपको ज़्यादातर देखने को मिलती हैं, उन सभी को कवर कर सकें। तो चाहे आप मेडिकल स्टूडेंट हैं, चाहे आप मेडिकल स्टूडेंट नहीं हैं, ये वीडियोस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये दवाएँ आपको कभी भी कहीं भी देखने को मिल सकती है, इसलिए आपको इनकी पूरी जानकारी होनी चाहिए। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको यह जानना ज़रूरी है कि medicine के दो नाम होते हैं, जिससे आप उसे आसानी से पहचान सकेंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हमने एक medicine की पिक्चर ली हुई है जो कि मेटफॉर्मिन की है। मेटफॉर्मिन medicine का इस्तेमाल डायबिटीज़ या फिर शुगर के पेशेंट में किया जाता है। देखिए, इस medicine पर दो नाम दिए होते हैं और इसी तरह से हर medicine पर आपको दो नाम देखने को मिलेंगे। तो ये दो नाम क्यों दिए होते हैं और आप इसे कैसे पहचान सकते हैं उसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, इन नाम में से एक नाम होता है उसका जेनरिक नेम या फिर सॉल्ट नेम। जैसे कि इस medicine पर दिया है मेटफॉर्मिन, तो इस medicine का जेनरिक या फिर सॉल्ट नेम है, जो कि आपको हर medicine पर इसी तरह से देखने को मिलेगा। जबकि जो इसका ब्रांड नेम होता है, ब्रांड नेम यहाँ पे दिया हुआ है ग्लाइकोमेट, जो कि आपको चेंज देखने को मिल सकता है। यहाँ पर कंपनी का नाम है यूएसबी, जिसने इसका नाम रखा है ग्लाइकोमेट। यदि इसकी जगह कोई और कंपनी होती तो उसका नाम कुछ और रख सकती थी। इसलिए आपको हमेशा इसके सॉल्ट या फिर जेनरिक नेम पर फोकस करना है, जो कि मेटफॉर्मिन, जो कि हमेशा सेम रहता है, जिससे आप उसके फंक्शन को जान पाएंगे कि यानी कि इसका क्या काम होता है और ये medicine किस काम आती है। तो पहली medicine है सिल्डेनाफिल, जो कि काफ़ी पॉपुलर medicine है। इसकी क्लास है फॉस्फोडाइस्ट्रेस इनहिबिटर। तो इसका काम क्या होता है, ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन या फिर मेल सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए दी जाती है और ये कई सारे ब्रांड नेम से मिल जाती है, जैसे कि वियाग्रा या फिर विगोर। अगली medicine है बीटामेथासोन। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड या फिर स्टेरॉइड medicine है। इसका इस्तेमाल इन्फ्लामेशन में किया जाता है, यानी कि जब भी हमारी बॉडी में कहीं इन्फ्लामेशन हो जाता है या फिर बैक्टीरिया के द्वारा स्किन इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसका इस्तेमाल करते हैं। और ज़्यादातर इसका इस्तेमाल ऑइंटमेंट या फिर क्रीम के रूप में किया जाता है और उसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है बेटनोवेट। बेटनोवेट नाम से आपको आसानी से मिल जाती है। अगली medicine है फ्लूकोनाजोल। फ्लूकोनाजोल एक एंटी फंगल, यानी कि जब भी किसी को फंगस के द्वारा इन्फेक्शन हो जाता है उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि yeast infection, dandruff, UTI by candida. Candida एक फंगस होता है जिसके कारण कभी-कभी यूटीआई या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाता है। और इस medicine के कई सारे ब्रांड नेम हैं, जैसे कि फ्लूका, जोकोन। तो जब भी आप इनके नाम पढ़ते हैं तो आपको फ्लूका और जोकोन को देखकर कंफ्यूज नहीं होना है। आपको हमेशा इसके जेनरिक या फिर सॉल्ट नेम पर फोकस करना है, जो कि है फ्लूकोनाजोल। तो जब भी आप कोई medicine अपने हाथ में लेंगे, सबसे पहले आपको उसका सॉल्ट या फिर उसका जेनरिक नेम देखना है। अगली medicine है लिडोकेन। तो लिडोकेन एक लोकल एनेस्थेटिक यानी कि सुन करने वाली दवा है और ये पेन से रिलीफ दिलाती है। यानी कि जब भी कहीं पर दर्द होता है और उस जगह इसे अप्लाई कर लिया जाता है तो पेन का पता नहीं चलता या फिर वो जगह सुन हो जाती है। तो ये पेन के सेंसेशन को डिक्रीज़ कर देती है। तो ये एक चबाने वाली टैबलेट के फॉर्म में आती है और इसका इस्तेमाल माउथ अल्सर यानी कि जब भी मुँह में छाले हो जाते हैं उस समय भी किया जाता है। अगली medicine है एमोक्सिसिलिन। ये एक पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है। इसका इस्तेमाल बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले इन्फेक्शन में करते हैं, जैसे कि ईयर इन्फेक्शन यानी कि कान का इन्फेक्शन, थ्रोट इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन और यूरिनरी इन्फेक्शन। तो इन सभी में इसका इस्तेमाल किया जाता है और उसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है सिपमॉक्स। तो यहाँ पर आपको सिपमॉक्स पर ध्यान नहीं देना है, आपको इसके जेनरिक या फिर सॉल्ट नेम पर ध्यान देना है, जिससे आप इसके फंक्शन को जान पाएंगे। अगली medicine है डॉक्सीसाइक्लिन। डॉक्सीसाइक्लिन भी एक टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक है। इसका इस्तेमाल भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है। तो ये सभी ऐसी दवाएं हैं जो कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं या फिर डॉक्टर्स द्वारा बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती हैं, इसलिए इन सभी के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। इस medicine का इस्तेमाल निमोनिया, कोलरा या फिर टाइफस आदि इन्फेक्शन में किया जाता है और इसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है डॉक्सीसिप। अगली medicine है एम्लोडिपिन। एम्लोडिपिन एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है। इसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि जब भी किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं और इसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है एमडेपिन। अगली medicine है फुरोसेमाइड। तो फुरोसेमाइड एक लूप डायूरेटिक है। इसका इस्तेमाल भी हम हाइपरटेंशन में करते हैं, यानी कि जब भी किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है उस समय करते हैं, या फिर किसी के बॉडी में स्वेलिंग आ जाती है या फिर एडिमा हो जाता है तो उस समय भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है लैक्सिस। अगली medicine है डिक्लोफिनेक। तो डिक्लोफिनेक के बारे में हर कोई जानता है क्योंकि ये हर घर पर आसानी से मिल जाती है। ये एक N S A I D है, यानी कि non steroidal anti inflammatory drug है। इसका इस्तेमाल पेन यानी कि दर्द और इन्फ्लामेशन यानी कि जब भी कहीं पर सूजन और दर्द होता है तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि body pain, joint pain, muscle pain. और इसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है रिएक्टिन। इसके बाद यहाँ पर अगली medicine है लीवोफ्लॉक्सासिन। ये एक क्विनोलोन एंटीबायोटिक है। इसका इस्तेमाल भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है। तो जितने प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं उन सभी में इसका इस्तेमाल किया जाता है और डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग ये सेफ़ और इफेक्टिव medicine है। इसका एक काफ़ी पॉपुलर ब्रांड नेम है लीवोफ्लॉक्स। अगली medicine है मेटाप्रोलोल। मेटाप्रोलोल का इस्तेमाल हाइपरटेंशन में किया जाता है और ये एक बीटा ब्लॉकर medicine है। तो जब भी किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है या फिर उसके चेस्ट में या फिर उसके हार्ट में दर्द होता है तो उस समय इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है मेटोलर। तो हमने ब्रांड नेम आपको क्यों बताया है, क्योंकि ये ब्रांड नेम आपको ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, इसलिए आपको इनके ब्रांड नेम के बारे में भी पता होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर अगली medicine है डायज़ापाम। तो डायज़ापाम एक प्रिस्क्राइब्ड medicine है, यानी कि डॉक्टर जब आपको लिख के देते हैं तभी आप इसे ले सकते हैं। ये एक बेंजोडायज़ापीन क्लास की medicine है। इसका इस्तेमाल एंजाइटी यानी कि जब भी किसी को घबराहट होती है, अल्कोहल विड्रॉल यानी कि जब भी कोई शराब छोड़ देता है तो उसके बाद जो उसमें सिम्टम्स आते हैं उसमें, इसके अलावा सीजर्स यानी कि जब भी किसी को दौरे पड़ता है तो इन सभी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है वैलियम हिपेरिन। तो हिपेरिन जो है आपको इंजेक्शन फॉर्म में मिल जाती है या फिर इंजेक्शन फॉर्म में आपको देखने को मिलती है और ये एक एंटी कोगुलेंट medicine है, यानी कि ब्लड को पतला करती है या फिर ब्लड को जमने से रोकती है। तो जब भी किसी को हार्ट अटैक आ जाता है तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं या फिर एज अ ब्लड थिनर यानी कि ब्लड को पतला करने के लिए इस medicine का इस्तेमाल किया जाता है। अगली medicine है सिटालोप्राम। तो ये S S R I class की ड्रग है या medicine है। इसका इस्तेमाल डिप्रेशन यानी कि जब भी किसी को चिंता होती है तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं और ये भी एक प्रिस्क्राइब्ड ड्रग है, यानी कि जब आपको डॉक्टर लिख के देते हैं तभी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है सिटोपाम ट्वेंटी।
अगली medicine है इसोमेप्राजोल। ये एक पीपीआई यानी कि प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है। इसका इस्तेमाल रिड्यूसेस गैस्ट्रिक एसिड यानी कि ये medicine पेट में एसिड को कम करती है। साथ ही साथ पेप्टिक अल्सर यानी कि जब भी पेट में छाले हो जाते हैं उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है इसोज। तो इसोज नाम से आसानी से ये मेडिकल पर मिल जाती है। अगली medicine है लिसोनोप्रिल। तो लिसोनोप्रिल एक ए सी ई इनहिबिटर medicine है। इसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि जब भी किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो उस समय इसका इस्तेमाल करता है और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है लिप्रिल फाइव। अगली medicine है आइबुप्रोफेन। तो इसके बारे में हर कोई जानता है और ये आसानी से हर जगह मिल जाती है। ये एक एन एस ए I D यानी कि non steroidal anti inflammatory drug है। इसका इस्तेमाल पेन और इन्फ्लामेशन या कि जब भी किसी को दर्द होता है या फिर सूजन होती है तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हेडेक, बॉडी पेन। और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है ब्रूफेन टू हंड्रेड। नेक्स्ट medicine है लोसार्टन। तो लोसार्टन भी एक बहुत ही पॉपुलर medicine है। इसकी क्लास है एंजियोटेंसिनोजन सेकंड रिसेप्टर ब्लॉकर। इसका इस्तेमाल भी हाइपरटेंशन में करते हैं, यानी कि जब भी किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है उस समय इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है कोसार्ट फिफ्टी। Then यहाँ पर है ओंडानसेट्रॉन। तो ये एक एंटी एमेटिक यानी कि जब भी किसी को नोजिया होती है या वोमिटिंग होती है यानी कि उल्टी आती है उसका जी मिचलाता है उस समय इसका इस्तेमाल करता है और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है एमसेट। तो एमसेट आपको आसानी से हर जगह देखने को मिल जाती है। अगली medicine है एटोरवास्टैटिन। तो ये एक स्टैटिन क्लास की medicine है। इस ये H M G C O A reductase inhibitor है। इसका इस्तेमाल हाइपर लिपिडेमिया यानी कि जब भी किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है या फिर फैट बढ़ जाता है तो उसे कम करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। इसका ब्रांड नेम है लिपवास। अगली medicine है लोरेटाडिन। तो एक एंटी हिस्टामिन medicine है, यानी कि जब भी किसी को एलर्जी हो जाती है या फिर अर्टिकार यानी कि स्किन पर रैशेस या फिर खुजली होती है तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हैं और इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है लोराटिन। अगली medicine यहाँ पर रेनिटिडिन। तो ये एक एंटी अल्सर medicine है। इसका इस्तेमाल कब करते हैं? ये हमारे पेट में गैस को कम करती है या फिर एसिडिटी को कम करती है और ये रेंटेक नाम से आसानी से मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर है सुमाट्रिप्टन। तो सुमाट्रिप्टन एक एंटी माइग्रेन medicine है। इसका इस्तेमाल माइग्रेन या फिर हमारे जब सिर में तेज़ दर्द होता है उस समय करते हैं और ये सुमीनेट नाम से आसानी से मिल जाती है। और लास्ट medicine यहाँ पर है टेराजोसिन, जो कि एक अल्फा ब्लॉकर है। इसका इस्तेमाल भी हाइपरटेंशन यानी कि जब ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है उस समय करते हैं और या फिर बी पी एच यानी कि बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी यानी कि जब किसी की प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ जाती है तो उस समय इसका इस्तेमाल किया जाता है। Thank you very much.